नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। भारत में वायरस का संक्रमण पाँच लाख के पास पहुंच गया है। पिछले 24 घंटा में सर्वाधिक मामला अठारह हज़ार पाँच सौ बावन आए हैं, जबकि मरने वाले की सर्वाधिक संख्या तीन सौ चौरासी आई है। पाँच लाख का आंकड़ा पार करने के बाद भी विश्व में संक्रमण के मामले में भारत चौथे स्थान पर ही है। आपको बता दें कि भारत से ऊपर तीन देश हैं, जिसमें अमेरिका 25 लाख से सर्वाधिक लोग संक्रमित हुए हैं। दूसरे स्थान पर ब्राजील है, जहां बारह लाख अस्सी हज़ार से अधिक संक्रमित मरीज हैं, जबकि तीसरे स्थान पर रूस है, जहां छः लाख से अधिक संक्रमित हैं। आपको बता दें कि आठ हज़ार से अधिक रूस में मौत भी हो गई है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के अधिकांश हिस्सों में रविवार 28 जून को वर्षा होगी। इस दौरान कुछ जगहों पर वज्रपात भी होने की संभावना है। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि दो तीन घंटों में पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, रांची, रामगढ़, गुमला, बोकारो, लोहरदगा, खूंटी, हजारीबाग, धनबाद, गिरिडीह, दुमका, देवघर, जामताड़ा, सरायकेला, खरसावां, गढ़वा एवं पलामू में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। सीबीएसई टेंथ ट्वेल्थ के परिणाम 15 जुलाई तक। सीबीएसई दसवीं और बारहवीं की परीक्षा नहीं कराएगा। अब उन परीक्षाओं की जगह छात्रों का आंतरिक मूल्यांकन होगा। इसके नतीजे 15 जुलाई को आ जाएंगे। केंद्रीय शिक्षा बोर्ड ने शुक्रवार को उच्चतम न्यायालय में सुनवाई के दौरान यह जानकारी दी। कोर्ट ने सीबीएसई का यह आग्रह स्वीकार कर याचिका को निरस्त कर दिया है, जिसमें जुलाई में ली जाने वाली परीक्षाओं को रद्द कराने की मांग की गई थी। आपको बता दें कि बोर्ड ने कहा है कि कक्षा दस के लिए आगे कोई परीक्षा नहीं होगी। आंतरिक मूल्यांकन योजना के तहत इसका रिजल्ट बनाया जाएगा। झारखंड में आज छियासठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो धनबाद से इक्कीस, सरायकेला ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम दस, पश्चिमी सिंहभूम एक, गुमला पाँच, बोकारो पाँच, हजारीबाग तीन, चतरा दो, गिरिडीह एक, देवघर एक, कोडरमा एक, साहेबगंज दो, रांची तीन है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बाईस सौ चौरानवे से बढ़कर तेईस सौ साठ हो गई, जबकि सत्रह सौ चौबीस लोग स्वस्थ हुए और बारह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पाँच लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है, जबकि तीन लाख दस हज़ार एक सौ छियालीस लोग स्वस्थ हुए और सोलह हज़ार एक सौ तीन की मृत्यु हो गई। एक्टिव केस पूर्वी सिंहभूम एक सौ इकसठ, सिमडेगा अठहत्तर, कोडरमा चौंतीस, रांची चौवालीस, हजारीबाग बावन, गुमला छियालीस, रामगढ़ तेरह, देवघर ग्यारह, गिरिडीह पैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम इक्कीस, धनबाद बयालीस, लोहरदगा नौ, गढ़वा जीरो, जामताड़ा आठ, सरायकेला सत्रह, बोकारो चौदह, चतरा नौ, गोड्डा आठ, लातेहार छः, पलामू तीन, खूंटी पाँच, साहेबगंज चार, दुमका तीन, पाकुड़ एक हैं। झारखंड के हर जमीन का होगा यूनिक आईडी नंबर। झारखंड में जमीन के हर प्लॉट को यूनिक आईडी नंबर मिलेगा। इसका नाम दिया जाएगा अल्पिन, यानी unique land parcel identification number. इसके सहारे कहीं से भी ऑनलाइन बैठकर जमीन के हर तरह के कानूनी पहलू की जांच हो सकेगी। अल्पिन को जमीन मालिक के आधार नंबर के साथ भी लिंक किया जाएगा। आपको बता दें कि भारत सरकार ने झारखंड सरकार को इसका प्रस्ताव भेजा है। इसके बाद राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने इस दिशा में पहल शुरू कर दी है। भूमि सुधार एवं राजस्व विभाग ने प्रदेश के सभी उपायुक्तों एवं आयुक्तों को पत्र भेजकर उनसे जमीन की इस तरह की डिजिटल आइडेंटिफिकेशन के बारे में राय मांगी है।
इसके अलावा आईटी और विशेषज्ञों ने भी सलाह देने को कहा गया है। नक्सलियों के खिलाफ पुलिस अभियान तेज। नक्सली संगठन की ओर से आगामी 30 जून को होल दिवस मनाने की तैयारी की जा रही है। इस बीच नक्सली संगठन किसी बड़े वारदात को अंजाम देने के फिराक में है। उधर नक्सलियों की मंशा पर पानी फेरने के लिए जिला पुलिस भी सतर्क हो गई है। एसएसपी ने ग्रामीण क्षेत्र के सभी थानों को अलर्ट करते हुए नक्सली गतिविधि पर नजर रखने का निर्देश दिया है। बोकारो पुलिस ने तीन अंतर प्रांतीय अपराधी को किया गिरफ्तार। झारखंड के बोकारो जिला में पुलिस ने तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। अंतर प्रांतीय इन तीनों अपराधियों को शनिवार को उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब ये अपराध की वारदात को अंजाम देने की तैयारी कर रहे थे। आपको बता दें कि अपराधी को बालीडीह थाना क्षेत्र में स्थित टोल प्लाजा के पास से गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने बताया कि जिस वक्त इन बदमाशों को गिरफ्तार किया गया, इनके पास से कई सामग्री भी बरामद हुई। ये लोग सरायकेला और पुरुलिया होते हुए बोकारो आ रहे थे। प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो बंधु तिर्की। विधायक बंधु तिर्की ने प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में शिक्षक की नियुक्ति प्रक्रिया को शुरू करने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि 2016 में हुई शिक्षक पात्रता परीक्षा में लगभग पचास हजार अभ्यर्थी सफल हुए थे। अभ्यर्थियों को अब तक एक भी नियुक्ति प्रक्रिया में सम्मिलित होने का अवसर नहीं मिला है। अभ्यर्थियों की नियुक्ति की उम्र समाप्त हो रही है। उन्होंने वर्ष 2016 में सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति वर्ष 2012 के शिक्षक नियुक्ति नियमावली के आधार पर करने की मांग की है। श्री तिर्की ने विलय के नाम पर बंद किए गए विद्यालय को खोलने की भी मांग की है। कोचिंग संस्थान खोलने की मांग। लॉकडाउन के कारण शहर के कोचिंग संस्थानों की स्थिति दिन प्रतिदिन दयनीय होती जा रही है। ऐसे में झारखंड कोचिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष जायसवाल ने कहा कि संक्रमण के कारण शिक्षा व्यवस्था को नुकसान पहुंचा है। कोचिंग संस्थान की स्थिति दयनीय होती जा रही है। एसोसिएशन के सदस्य ने विश्वास दिलाया कि सरकार के सभी निर्देशों का पालन किया जाएगा। कोचिंग संस्थान सोशल डिस्टेंसिंग और सैनिटाइजेशन के नियमों को गंभीरता से पालन करेगी। संस्थान खोलने की अनुमति दी जाए। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। घर में वैवाहिक कार्यक्रम होने के वजह से आपको 25 वीडियो नहीं मिल पा रही है। आपको कल बाद से 25 वीडियो मिलने लगेंगे। तो आज के लिए बस यही। Thank you.